कैसे हैं आप लोग? होप सब अच्छे होंगे, पॉजिटिव होंगे, खुश होंगे। आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी रहे, happiness रहे। इसी के साथ मैं आज के लिए आपकी जो रीडिंग लेके आई हूँ उसका टॉपिक है आपको अपने जीवन में कौन सा शुभ समाचार मिलने वाला है, माता रानी आपकी कौन सी इच्छा पूरी करने वाली है। जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, मे बी आपसे रेजोनेट करे, मे बी ना करे, रेजोनेट नहीं करती है तो इस वीडियो को जाने दीजिएगा। बाकी माता रानी की ब्लेसिंग्स आपके सबके साथ रहें, आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी रहे, आपकी लाइफ में खुशियाँ रहें। हमेशा मेरी ऐसी विश होती है, मेरी कामना होती है और माता रानी से मेरी प्रेयर होती है कि मेरे सारे व्यूअर्स हमेशा अपनी लाइफ में प्रोग्रेस करें। टाइमलेस रीडिंग है, जब भी आप इसको देख रहे होंगे तभी ये आपसे कनेक्ट कर रही होगी। तो चलिए देख लेते हैं कि आपके जीवन में कौन सा शुभ समाचार आपको मिलने वाला है। चलिए फोकस बनाए रखिएगा, आपकी जो भी विश है आ, माता रानी से ज़रूर लगाइएगा और आपको उसका फल भी मिले। चलिए देख लेते हैं। King of wands, okay, king of cups, दोनों ही किंग की एनर्जी है। पेंटिकल्स, ठीक है, नाइन ऑफ पेंटिकल्स। सारे कार्ड खुद से आ रहे हैं, चलिए ले लेती हूँ। द सन की एनर्जी है। आपके जीवन में कौन सा आपको शुभ समाचार मिलने जा रहा है, कौन सी पॉजिटिविटी आपकी लाइफ में होने जा रही है। देखिए सबसे पहले तो किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। आपकी लाइफ में कोई ऐसा काम जो बहुत टाइम से आप जिसको आ, वेट कर रहे थे, मे बी ये रिलेशनशिप में भी हो सकता है, ये आपकी जॉब में भी हो सकता है, ये आपकी प्रोग्रेस को लेके भी हो सकता है। आ, कुछ लोगों के मुझे यहाँ पे ऐसी भी चीज़ें दिख रही हैं जो बहुत लोगों ने, जैसे कहते हैं ना कि रुकावटें बनाई, आ, क्योंकि किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा एफर्ट्स करने के बाद भी रिजल्ट नहीं मिलना, वो यहाँ पे एनर्जी है। लोग आपके साथ अगर दुर्भावना रख रहे थे तो कुछ भी आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे थे, आपकी शायद समझ में नहीं आ रहा होता, या आपको बहुत टाइम से रास्ता नहीं मिल रहा था, आप सही दिशा दशा की तलाश में थे, लेकिन एक कन्फ्यूज़न होता है ना जीवन में, जैसे भाई मैं ये करूँगा तो मेरे साथ गलत हो जाएगा, या बहुत सारे जो नेगेटिव एक्सपीरियंसेस आपके साथ रहे थे वो धीरे धीरे अब आपके समाप्त हो जाएंगे। आपके खुद के अंदर से एक ऐसी एनर्जी आएगी। देखिए किंग ऑफ कप्स की एनर्जी है, बहुत टाइम से ऐसा हो रहा होगा कि मैं राजा हूँ, है ना, मैं परेशान हूँ, ये और मेरे पास लोगों को लगता है बहुत कुछ है। ये भी कई बार क्या होता है कि हमारी आ, एक बेचैनी का कारण बन जाता है। हमारी लाइफ में एक नेगेटिविटी का कारण क्या बन जाता है कि लोगों को लगता है मेरे पास बहुत कुछ है, है ना। एक टाइम था कि एसेट बहुत अच्छी थी, फाइनेंशियल स्टेटस बहुत अच्छा था, और आपको जो उस स्टेटस को मेंटेन करने की कला है, है ना, आ, कुछ ना तो होते हुए भी अपने आप को जो आप जिस तरह से ड्रेसअप रखते हैं, जिस तरह से अपने आप को प्रेजेंट करते हैं, जो आपकी एजुकेशन है, जो आपका बैकग्राउंड है, वो कहीं ना कहीं ये मानने पे मजबूर करता है कि लोग ये समझते हैं कि अब आप उनकी हेल्प नहीं करना चाह रहे, आप जानबूझ के ऐसी सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं या जानबूझ के अपने आप को ऐसा दिखाते हैं। तो लोगों की जो वो दुर्भावना थी आपके प्रति कि आप जानबूझ के उनकी हेल्प नहीं कर रहे हैं, या लोग आपको जो जिस रूप में आज आ गए हैं, क्योंकि आ, समय का चक्र थोड़ा सा मैं टाइम से देख रही हूँ, थोड़ा नेगेटिव चल रहा था, तो वो अब आपके जीवन में बदलेगा। ये जो खाली कप है ना, नेक्स्ट एनर्जी पेंटिकल है, है ना। आपका कोई ऐसा रुका हुआ काम जो आपके जीवन में ऐसी एक, कहते हैं ना कि कभी ना ख़त्म होने वाली खुशियाँ लेके आएगा, एक ऐसा मोड़ आपके जीवन में मुझे आता दिख रहा है कि जितने भी पास्ट में आपने दुख सहे हैं फाइनेंस की वजह से, जितने भी पास्ट में आपने और नेगेटिविटी सही है, आप देखिए अपनी दशा दिशा सबको खुद पता थी, आप किसी से डिस्कस नहीं करते थे, आप अपना दर्द किसी से नहीं बता पाते थे, और अपने आप को जिस वे में आप कैरी करते थे, लोगों ने कभी उस चीज़ पे सोचा भी नहीं होगा कि आप बहुत टाइम से किस समस्या से घिरे हुए हैं या कौन सी प्रॉब्लम आपको अंदर ही अंदर तोड़ रही है। वो समस्या अब मुझे यहाँ पे ख़त्म होती जा रही है। अगर आ, कोई लाइफ में ऐसा इंसिडेंस हुआ है कि आपका नियर एंड डियर आपको छोड़ के चला गया है, या कोई ऐसा इंसिडेंस हुआ है, आ, मुझे यहाँ पे एक ऐसी एनर्जी भी नज़र आ रही है किंग ऑफ वॉन्ड्स की कि आपके अपनों ने ही हो सकता है आपका साथ छोड़ दिया हो, सपोर्ट छोड़ दिया हो, ये सोच के कि अब आप किसी काम के नहीं हैं, है ना। यहाँ से आपके जीवन की बदलाव की शुरुआत होती है। जो लोग साथ छोड़ के गए हैं ना, शायद वही जब आपके अंदर द सन की एनर्जी आएगी, कहते हैं ना आपका सूरज फिर से उगेगा, आपके जीवन में फिर से पॉजिटिविटी आएगी, आपके जीवन में फिर से खुशियाँ आएंगी। ये लोग आपके जीवन में फिर से पलट के आएंगे, ये लोग आपके जीवन में आ, कहते हैं ना कि फिर से बाहर आएगी। आप इस चीज़ को देखिए, सूर्य निकला हुआ है, आप खुश हैं। रेड कलर क्या है? प्रोग्रेस की निशानी है। रेड कलर क्या है? हमें आ, खुशियाँ देता है। और ये जो टाइम अब आपकी लाइफ में आने वाला है ना, देखिए पीछे फूल ही फूल खिले हुए हैं, आप ट्रैवल कर रहे हैं, आप खुश हैं, सूर्य भगवान आपको एनर्जी दे रहे हैं, ब्लेसिंग्स दे रहे हैं, और आपके जीवन में जो रुका हुआ काम था, जो किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी थी, जिस भी रीज़न से रुका हो, वो रीज़न यहाँ पे ख़त्म होते नज़र आ रहे हैं। और ये रीज़न कहीं ना कहीं प्रोग्रेस में बदलते मुझे नज़र आ रहे हैं। क्योंकि जब ईश्वर कुछ ठान लेता है ना, यहाँ पे सन की एनर्जी, आपको ये सिर्फ कहा जा रहा है कि आप फोकस मत तोड़िएगा इस टाइम पे। जो आपके अंदर आ, मैं अगर यहाँ पे कहूँ ना तो आपको बहुत तेज़ी से आपका भाग्य बदलने वाला है। आपका जो बहुत नेगेटिव समय चला रहा था वो एक सौभाग्य में बदलने वाला है, पॉजिटिविटी में बदलने वाला है। जैसे कहते हैं ना कि बारिश होने वाली है पैसों की, मुझे यहाँ पे ऐसी एनर्जी नज़र आ रही है, पेंटिकल्स की एनर्जी है कि यहाँ पे मुझे पैसों की बारिश होती नज़र आ रही है। अगर आपने एक चीज़ और कहूँगी, ये पैसों की बारिश मैं हमेशा मेंशन करती हूँ अपने उसमें, आपने अगर पिछले टाइम में कुछ एफर्ट्स नहीं किए हैं तो ये टाइम आपको बेस्ट नहीं देने वाला है। ये टाइम बेस्ट उन लोगों को देने वाला था जो किंग ऑफ कप्स की एनर्जी में थे, जो किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में थे, जिनके रास्ते में रुकावटें आईं लेकिन फिर भी उन्होंने हिम्मत नहीं हारी, वो अपनी लाइफ में प्रोग्रेस करने के लिए आगे बढ़ते रहे। क्योंकि जब ईश्वर देने की बात आती है तो कर्मा भी हमारे मैटर करते हैं। ये जो आपको मिलने जा रहा है, ये जो पेंटिकल्स की एनर्जी आपकी लाइफ में आई है, ये इसीलिए आई है कि आप फोकस्ड थे, आप अपनी लाइफ में कुछ भी, हम जिसको मिरेकल का नाम लेते हैं ना, डायरेक्टली इनडायरेक्टली वो हमारे ही कार्मिक्स का फल होता है। तो ये जो आपकी लाइफ में चेंज आने वाला है, ये जो बदलाव आने वाला है, ये जो मिरेकल की एनर्जी लाइफ में फील हो रही है, उसका यही रीज़न है कि आप अपनी लाइफ में अपने कर्म का फल भोगेंगे। आपको आपके जो कर्मा अब जीवन में आगे आपको मिलेंगे, जो पास्ट में आपने स्ट्रगल किया है उसका कोई गुड न्यूज़ आपकी ज़रूर मिलेगी। एस ऑफ कप्स, मैंने कहा ना, अब आपके जीवन में वो चीज़ें होंगी जो आपने अपने जीवन में आ, कहते हैं ना, मैं डिज़र्व ये नहीं करता था और मुझे आ, वो मिला। ईश्वर आपको ना भर भर के, मैं तो यहाँ पे कहूँगी कि शायद उसने सोच ली है कि अब आपके जीवन में एक भी दुख नहीं रहेगा। जहाँ जहाँ आपके कदम पड़ेंगे, जो जो एफर्ट्स आपने, आप चारों तरफ से फ्रूट मिलेंगे। अब आप अपनी लाइफ में सिर्फ आपको आ, एक एक स्टेप पे ध्यान बना के रखना है, अपनी एनर्जी को लो नहीं होने देना है। जहाँ जहाँ आपके कदम पड़ेंगे, सन की एनर्जी, एस ऑफ कप्स, जहाँ जहाँ कहते हैं ना आपकी लाइफ अमृत हो गई है, आपकी लाइफ इतनी पॉजिटिव होने वाली है। जो भी आप एफर्ट्स कर रहे हैं, जो भी आप जीवन में सोच रहे हैं, जो भी एस ऑफ कप्स की जो एनर्जी है, जो भी आपकी लाइफ में घटना घट रही है, कहते हैं ना कि लोग जो पहले कहीं पीछा छुड़ाने लग गए थे वो अब लोग क्या कहेंगे, आपके आने की राह देखेंगे, आपके आने का इंतज़ार करेंगे। और जहाँ जहाँ आप जाएंगे, देखिए आपका ऑरा पहले से मजबूत था लेकिन फाइनेंशियल परिस्थितियों ने आपको तोड़ के रखा हुआ था। अब ये फाइनेंशियल परिस्थितियाँ आपको ये बता रही हैं कि जहाँ भी, कहते हैं ना कि अमृत की एक बूंद भी गिर जाए तो फूल बन जाती है। तो जहाँ जहाँ अब आप जाएंगे लोग आपको वही मान सम्मान देंगे, वही एनर्जी आपकी लाइफ में पलट के आएगी। एस ऑफ कप्स की एनर्जी हमेशा आपके जीवन में बनी रहनी चाहिए, इसलिए इस एनर्जी को तो आपको क्लेम कर ही लेना चाहिए, इस पॉजिटिविटी को तो आपको क्लेम कर ही लेना चाहिए। एस ऑफ कप्स मतलब हमेशा आप ऐसी परिस्थिति में रहें। देखिए लोग सोचते हैं कि हमें किसी ने कुछ दिया नहीं, बहुत सारे लोगों का ये आता है, लेकिन मैं उन लोगों को भी अप्रिशिएट करती हूँ जिन्होंने किसी से कभी कुछ लिया नहीं और आज एक अच्छे मुकाम पर हैं। क्यों? उन्होंने दो चीज़ें ठीक की। जैसे मैं यहाँ पे किंग ऑफ कप्स की बात करूँ और द सन की बात करूँ, तो एक तो सन से उन्होंने अपना ऑरा मजबूत किया, उनका अनुभव इतना अच्छा हो गया, उनका एक्सपीरियंस इतना अच्छा हो गया कि उन्हें किसी के साथ डाउन होने की ज़रूरत ही नहीं है। दूसरा, जब खाली कप था, अगर ये समय नहीं आता तो शायद ये पेंटिकल्स की बारिश नहीं होती, ये एस ऑफ कप्स की बारिश नहीं होती। कहाँ से भरेंगे? अगर आप ऑलरेडी फुल हैं, ऑलरेडी आपके पास सब कुछ है, तो भरने की ज़रूरत नहीं है। संघर्ष कई बार इंसान को बहुत मजबूत बनाता है। इंसान को जब फेस करने की ताकत आती है ना, आपका कॉन्फिडेंस, आपका जीवन जीने का तरीका, आपका लोगों के प्रति नज़रिया और आपका खुद के प्रति जब नज़रिया बदलता है, वो एग्जैक्टली सन की एनर्जी है। वो आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी है, वो आपकी लाइफ में खुशियाँ देने वाली है। ठीक है, तो ये सन की एनर्जी और किंग ऑफ कप्स की एनर्जी भी आपको बहुत कुछ दे के जाएगी अपनी लाइफ से, बहुत कुछ समझा के जाएगी। देखिए, seven of sword, wow, queen of wands. Seven of sword की एनर्जी क्या कह रही है? ये एनर्जी कह रही है कि बहुत सारे लोगों ने जब आपकी परिस्थिति ख़राब थी, ऐसा आप नोटिस कीजिएगा क्या आपके साथ हुआ है? अगर आपके साथ हुआ है तो हंड्रेड परसेंट ये रीडिंग आपके लिए है। बहुत सारे लोगों ने आपसे कुछ चुराने की कोशिश की। पहले क्या किया, किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, यानी कि आपको दुख, तकलीफ, है ना, बाधाएं जितनी पहुंचा सकते थे, उसके बाद जब देखा कि आप नहीं टूट रहे हैं तो आपकी जीवन में दुख बाधाओं के साथ साथ बहुत कुछ चुराने की कोशिश की। वो आपका व्यक्तित्व भी हो सकता है। आप व्यक्तित्व कैसे इंसान को नीचा दिखा दो, धीरे धीरे कॉन्फिडेंस डाउन होने लग जाएगा। तो आपके साथ यहाँ पे ये भी हुआ होगा कि कुछ लोगों ने आपके व्यक्तिगत जीवन पर प्रहार किया, आपने अपने व्यक्तित्व को बहुत संभालने की कोशिश की, आपको लोगों ने नीचा दिखाने की कोशिश की होगी, आपको अपने भाग्य का न्याय ना मिले, आपको अपनी डेस्टिनी का ना मिले, क्योंकि क्वीन ऑफ सोर्ड की एनर्जी है। आप शुरू से ही एक ऐसी एनर्जी में रहे हैं, एक ऐसी ऑरा में रहे हैं जो राजा या रानी से बिलोंग करती है। मे बी आप पास्ट लाइफ में कोई ऐसी एनर्जी में रहे हो कि आप पास्ट से अपने जीवन को बहुत सक्रिय रखते हैं, बहुत पॉजिटिव रखते हैं, बहुत, और वहीं से आज का आज का जन्म हुआ है। आपकी पास्ट लाइफ से आज का कनेक्शन हो सकता है, लेकिन ये लोग आपकी इस प्रॉस्पेरिटी से, इस पॉजिटिविटी से, इस स्ट्रेंथ से और स्पिरिचुअलिटी से और आपका जो सिचुएशन को हैंडल करने का तरीका था, लोगों ने यहाँ वो सब कुछ चुराने की कोशिश की। हो सकता है लोगों ने कहा हो कि आप दिखावा करते हैं, हो सकता है लोगों ने कहा हो कि आप अंदर से वो नहीं हैं जो बाहर से दिखते हैं, हो सकता है लोगों ने दूसरों के दूसरों को आपके प्रति भड़काने की कोशिश की और वो कहीं ना कहीं कामयाब भी मुझे नज़र आ रहे हैं, क्योंकि सेवन ऑफ सोर्ड की एनर्जी। लेकिन आज वही इंसान उल्टे पैर भाग रहा है। ये किस लिए भाग रहा है? क्योंकि आपने, देखिए जीवन में ना हर इंसान के साथ बहुत कुछ चीज़ें होती हैं, लेकिन जो अपना पर्सनैलिटी होती है वो हर एक की इंडिविजुअल होती है। कोई हमारे व्यक्तित्व को नहीं बदल सकता। आपसे सब कुछ चुराया जा सकता है, आपकी फाइनेंशियल सिचुएशन गिराई जा सकती है आपका, और ऐसा किया भी होगा, लेकिन यहाँ पे आपका व्यक्तित्व नहीं चुरा पाए। आप मुझे कैसे हरा सकते हो? आप मुझे नीचा दिखा सकते हो, उससे क्या होगा? मेरा मन दुखी होगा। आप मेरा पैसा छीन सकते हो, उससे क्या होगा? मुझे लॉस हो जाएगा। लेकिन जो मैं हूँ, अगर मैं सत्य हूँ, है ना, अगर आप सत्य हैं, अगर आप स्पिरिचुअल हैं, अगर आप प्रभु से गाइडेड हैं, तो आपसे कोई कुछ नहीं छीन सकता। यहाँ लोगों ने जो छीनने की कोशिश की वो बाहरी सब कुछ था, आपके अंदर का कैसे चुराएंगे? और हमारा जो कनेक्शन होता है, हमें जो मिलता है वो हमारे अंदर की एनर्जी से मिलता है। तो आपने धीरे धीरे उन शत्रुओं का भी सामना किया, उन नेगेटिविटी का भी सामना किया, क्योंकि क्वीन ऑफ सोर्ड की है, दुख के सारे बादल हट रहे हैं, क्योंकि आप एक ऐसी परीक्षा से, अग्नि परीक्षा कहूँ, कर्मों की परीक्षा कहूँ, फाइनेंस की परीक्षा कहूँ, आप एक ऐसी परीक्षा से होके गुजरे हैं जहाँ से अब आपको ईश्वर का साथ मिला है। आपको एक ऐसा साथ मिल गया है जो जीवन में अब कोई आपका नहीं तोड़ सकता है, कोई नहीं छीन सकता। कहते हैं ना कि हमारा सब कुछ छीन सकते हो लेकिन हमारे भाग्य का लिखा नहीं छीन सकते। तो आपकी लाइफ में भी अब वो एनर्जी आ रही है, वो शुभता आ रही है कि आपके भाग्य का नहीं छीना जाएगा, है ना। जीवन में कुछ भी क्यों ना हो जाए, कोई भी आपके भाग्य का नहीं छीन सकता और कुदरत आपके भाग्य का और आपके कर्मों का आपको देना शुरू कर रही है। आप ये देखिए कि king, king, queen, pentacle, sun, ace क्या है, तो क्या होने वाला है। जिस जिसने जो छीना वो सब कुछ सौ गुना होके आपको वापस मिलने वाला है। किसी ने रिश्ते छीने तो आज आपकी लाइफ में इतना प्यार वाले रिश्ते आने वाले हैं कि प्यार छलकेगा। एस ऑफ कप्स की एनर्जी है, लोग आपसे मिलने के लिए तरसेंगे। एक टाइम था जब लोग आपको अवॉइड करते थे आपके जीवन में, क्योंकि उनको लगता था कि आप कभी संभल नहीं पाएंगे। लेकिन यहाँ जो आपकी शुरुआत होने वाली है या जा रही है, यहाँ सिर्फ संभलने तक बात नहीं है, आप एक व्यक्ति विशेष बन जाएंगे अपने जीवन में। आप जो थे, जो नहीं दिखा पा रहे थे, वो रूप अब कुदरत खुद दिखा देगी। देखिए, राजा आखिर राजा ही होता है। जंग में हार गया तो क्या हुआ, है ना, हार जीत लगी रहती है। और ये जो थोड़े से मंदबुद्धि लोग होते हैं ना, वो सोचते हैं कि अगर वो हार गया या उसने दो कदम पीछे ले लिए तो वो कमज़ोर है। वो ये नहीं जानता कि कई बार दो कदम पीछे लेना या जंग में हार भी बहुत कुछ सिखा देती है। और यहाँ शायद आपकी जंग आपके अपनों से रही है, तो वहाँ तो हार जीत का, जो लोग हार जीत कर रहे हैं, जो लोग हार जीत समझ रहे हैं, आपने कभी उसे ना जीत समझा ना हार समझा और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ते रहे। वही लोग अब, है ना, पीछे मुड़ मुड़ के देख रहे हैं कि कहीं चोरी तो ना पकड़ी जाए, कहीं जो आपके साथ किया है, अब वो उस, उस भ्रम, डर में जी रहे हैं, है ना, कि आप ऐसी अवस्था में वापस आ गए हैं कि आप इनको रिप्लाई कर सकते हैं। अब होता है ना कि एक इंसान के साथ ऐसा ऐसा क्लियर हो जाए कि भाई आप जीवन में उस मोड़ पे आ गए हैं जहाँ स्वॉर्ड की एनर्जी है। लोग अपने ही जो बाधाएं हैं ना, कहते मैंने नहीं कहा, मैंने नहीं कहा, पहले सबने मिलके गॉसिप की, पहले सबने मिलके बुरा किया, और अब जब आपके जीवन में पॉजिटिविटी के संकेत आ रहे हैं या आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी आ रही है, आपको कोई गुड न्यूज़ मिलने वाली है, आपके जीवन में शुभ समाचारों की बारिश होने वाली है, तो ये जो एक एक शत्रु है ना, अपना अपना स्वॉर्ड निकालने की कोशिश कर रहे हैं। क्या करने की कोशिश कर रहे हैं? एक दूसरे को ब्लेम गेम करने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने आपकी मैंने आपको गलत नहीं कहा, मैंने आपके बारे में गलत नहीं सोचा, मैंने, मैं तो आपके जी, आपको अपने जीवन में बहुत मानता हूँ। ये सारी चीज़ें वो करने की कोशिश कर रहे हैं और अपना अपना वार, जैसे वार किया था उसी से अपना अपना वार निकालने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी अपनी स्वॉर्ड निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये नेगेटिविटी आपकी लाइफ से अब निकलने वाली है। तो चलिए देखते हैं आके ओशो आपको क्या गाइडेंस दे रहे हैं।
Okay, postponement, break through. अभी आपकी लाइफ में जो एक एनर्जी चल रही थी बहुत टाइम से कि चीज़ें दूर होती जा रही थी, चीज़ें आपकी लाइफ से सिमटती जा रही थी, अपनों ने मुंह मोड़ लिया, या आप जिस भी काम में लगे हुए थे, जो भी काम आप कहते हैं ना कि हम मैं जिस काम में हाथ डाल रहा था वो मेरे लिए एक डिप्रेशन ही हो रहा था, या वो मेरे लिए एक नेगेटिव ही होता जा रहा था, वो आ, काम को मैं अंजाम नहीं दे पा रहा था, किसी भी काम में सिर्फ मुझे संघर्ष की एनर्जी आ रही थी, स्ट्रगल की एनर्जी आ रही थी, और वो कहीं ना कहीं आपको डिप्रेशन दे रहा था। इमोशनली आप अपने आप को वीक फील कर रहे थे, कोई सपोर्ट के लिए आपके पास नहीं था, या कोई ऐसी एनर्जी नहीं थी जिससे आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकें। ये जो आने वाली सिचुएशन है, ब्रेक थ्रू का कार्ड है, इस सिचुएशन से आप खुद ब खुद निकलेंगे। और सबसे बड़ी बात यह है, आप लिख लीजिए कि आपको सपोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपके पास चल के कोई ऐसा इंसान आएगा, आपको सामने से कोई ऐसा ऑफ़र आएगा जिससे आप इस परिस्थिति से गुज़र जाएंगे, इस परिस्थिति से निकल जाएंगे। आपके सामने कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आएगी जिससे ये जो पोस्टपोनमेंट की एनर्जी है, हर काम डिले होते जाना, हर काम नेगेटिव होते जाना, या चलते चलते रुक जाना, काम में बाधाएं आना भी कहीं ना कहीं डिप्रेशन की एनर्जी देता है। तो ये सारी एनर्जी जो ब्रेक थ्रू की एनर्जी है, ये आपके जीवन को अब रोक नहीं पाएंगी। आपने जिस भी वजह से इतना टाइम नेगेटिविटी में निकाला है, आप खुद या ईश्वर ने जो आपका हाथ पकड़ा है वो आपको इस एनर्जी से अब निकाल देगा। ब्रेक थ्रू की एनर्जी है, जो भी समस्या जीवन में चल रही थी वो आपको एक हल मिल जाएगा, निकलने का रास्ता। ये जो सैडनेस आपके जीवन में है ना कि लगता है कि मैं बिल्कुल अकेला हूँ, अलोननेस हूँ, या मेरी अलोननेस होने का रीज़न है, पोस्टपोननेस होने का रीज़न है, क्योंकि कोई भी सफलता को एक्सेप्ट नहीं कर पाता है। नेगेटिविटी को हर बड़ी जल्दी से लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं, हाँ जी ऐसा हुआ होगा, आपके कार्मिक्स ऐसे हैं, आपने गलत ऐसे किया होगा। बहुत सारे लोग हैं जो आ, किसी के साथ गलत होता है ना तो और गलत करना स्टार्ट कर देते हैं और नेगेटिव स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पे वो एनर्जी है, आपके साथ गलत हुआ तो लोगों ने गलत करना शुरू कर दिया, नेगेटिव करना स्टार्ट कर दिया। पोस्टपोनमेंट की एनर्जी है, उसकी वजह से आपका हर काम एक दूसरे से कनेक्टेड होता है। हमारी प्रोग्रेस है, हमारी खुशियाँ हैं, हमारे इमोशंस हैं, हमारे रिलेटिव हैं, सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, और वो कहीं ना कहीं सब आपसे छूटते चले गए, दूर होते चले गए। लेकिन अब जो ब्रेक थ्रू की एनर्जी है वो यहाँ पे ये बता रही है कि वो सब कुछ वापस लौट के आएगा, और आप अपने बेस पे, किसी की हेल्प आपको लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कुदरत कोई फरिश्ता भेजेगी, universe कोई फरिश्ता भेजेगी, माता रानी कोई फरिश्ता भेजेगी जो आपको इस परिस्थिति से निकाल के ले जाएगा और आपकी लाइफ में ये पॉजिटिव एनर्जी आ जाएगी। आप जो अब थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं वो आपको आ, लो आप फील नहीं करेंगे। आप अपनी लाइफ में एक फायरी एनर्जी में आ जाएंगे, ब्रेक थ्रू की एनर्जी में आ जाएंगे। कंपैरिजन पास्ट से अब की जो एनर्जी है आपकी लाइफ में, आपकी कहीं ना कहीं अगर आप कंपेयर करेंगे तो फाइनेंशियल पोजीशन ग्रो करेगी, आपको कोई नया काम मिल सकता है, कोई नई अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, कोई नया बिजनेस या अपने जीवन को जीने का, क्योंकि फाइव नंबर की भी एनर्जी है। फोर नंबर संघर्ष कहीं ना कहीं देता है और फाइव नंबर कहीं ना कहीं प्रोग्रेस दिखाता है। इमोशंस का कार्ड है, कंपैरिजन का कार्ड है। पास्ट से अब की लाइफ को अगर आप तुलना करेंगे, कंपेयर करेंगे, तो आपकी लाइफ में फाइनेंशियल सुधरने के साथ साथ इमोशनल बॉन्डिंग लोगों की बढ़ेगी। आपके जीवन में जो मान सम्मान की एक कमी आ गई थी, है ना, जो आप lacking of confidence, lack of confidence आप फील कर रहे थे वो, और जो लोगों के बीच एक मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई थी। होता है कई बार कि आप कुछ कहना चाह रहे हैं, लोग कुछ समझ रहे हैं, और जब हमारा वक्त ख़राब होता है ना तो आप कुछ भी बोल दीजिए, है ना, जब वक्त ख़राब चल रहा है आप पॉजिटिव भी बोलेंगे तो सामने वाला बुरा मान जाता है। तो वो जो मिसअंडरस्टैंडिंग की एनर्जी थी, अब आपको वो एनर्जी पॉजिटिव एनर्जी में कन्वर्ट होती नज़र आएगी, कुछ नया होता नज़र आएगा, है ना। लोगों के नए नए रूप नज़र आएंगे, जो पास्ट में आपको छोड़ गए, पास्ट में आपका समझना ही कर दिया, वो नए रूप आपको जीवन में दिखाई देंगे। कुछ यहाँ पे ऐसा भी है जो लोग आपके लिए नेगेटिव सोचते हैं, कंपैरिजन की एनर्जी है, हमेशा ये सोचते हैं कि आपका नेगेटिव हो जाए, आपका बुरा हो जाए, आपकी लाइफ में आ, अच्छा कभी ना हो, उनका अंत होगा। जो आपका बुरा चाहते हैं, आपके बारे में बुरा सोचते हैं, वो इंसान खुद ब खुद आपकी लाइफ से आ, निकल जाएंगे। आपको बहुत ज़्यादा उन पर प्रेशर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी या उनको निकालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, या जिस तरह से उन लोगों ने आपको नीचा दिखाया है, उन लोगों ने आपके जीवन को ख़राब किया है, आपकी लाइफ में ऐसा नहीं होगा कि आपको किसी की आ, किसी के लिए बुरा बोलना पड़े, किसी के लिए बुरा सोचना पड़े, कोई नेगेटिविटी आपकी लाइफ में आए, वो चीज़ नहीं होगी आपकी लाइफ में, है ना। आपकी लाइफ में एक नया, देख रहे हैं ना, पुराना सब कुछ ख़त्म हो रहा है, तो पुराने शत्रु भी ख़त्म हो रहे हैं, पुरानी नेगेटिविटी भी ख़त्म हो रही है, पुराना वक्त भी ख़राब हो रहा है, एक नई नई शुरुआत यहाँ पे नज़र आ रही है, एक नया आ, नया आपके लिए आ, रास्ते खुलने जा रहे हैं, नई अपॉर्चुनिटीज़ आती जा रही है। फूल की एनर्जी, लवर्स की एनर्जी, हारमनी, देखिए फूल की एनर्जी मैं दो तरह से डिफरेंशिएट करूँगी। पहली एनर्जी ये कि जो लोग आपको मूर्ख समझते थे, जो लोग आपकी फीलिंग्स को नहीं समझते थे, या जो लोग ये सोच लेते थे कि उन्होंने आपको मूर्ख बना लिया, आप उनकी बातों में आ गए या आप आ, उनके कहे अनुसार काम कर रहे हैं, तो अब उन लोगों की गलतफहमी दूर हो जाएगी कि भाई ये वक्त की कहानी होती है कि आप मुझे, कुछ लोग ऐसे होंगे ना कि आपके फेस पे ही आपको गलत बोल देना, आपके मुँह पे आपको बुरा बोल देना, और आप उस चीज़ को जस्टिफाई नहीं कर पा रहे थे, तो वो एनर्जी अब ख़त्म होगी। वो यहाँ पे एनर्जी, उनको ये रियलाइज़ होगा कि आप किसी गलत इंसान पर गलत ब्लेम लगा रहे थे। आप अब क्या होता है कि किसी के कहने से, किसी के बुरा चाहने से आपके जीवन में कुछ नहीं बदलने वाला। एक वक्त था, एक नेगेटिविटी थी जो जीवन में, कुछ कहते हैं ना कि हमारा वक्त भी ख़राब होता है, तो वो वक्त शायद जो, और इस मैं तो ये कहूँगी कि वक्त ख़राब ना लोगों के चेहरे दिखाता है, लोगों की असलियत दिखाता है। अगर आपका वक्त ख़राब नहीं होता तो आज आप जिस जीवन को जी रहे हैं वो शायद आपको कभी नज़र ही नहीं आता। लोग ऐसे ही हमेशा आपका मिसयूज़ करते रहते, लोग हमेशा आपकी लाइफ में बने रहते और आप उनको चीज़ें करते रहते। तो जो फूल की एनर्जी है, अब लोगों को कहते हैं ना कि साक्षात्कार हो जाएगा। आत्म चिंतन लोगों को करने की ज़रूरत नहीं है। अब लोगों को ये सोचने की ज़रूरत पड़ेगी कि भाई ये मिरेकल हुआ तो हुआ कैसे, या ये इंसान तो बहुत ज़्यादा शरीफ था, या ये इंसान तो कभी नेगेटिव करता ही नहीं था, या इस इंसान ने तो कभी एफर्ट्स ही नहीं किए। लोगों को ये लगने लग जाएगा कि अब आपके साथ कैसे डील किया जाए। जब बुरा करना था, नेगेटिव करना था, तो बहुत अच्छे से बुरा और नेगेटिव कर रहे थे ना, अब कैसे डील किया जाए इस सिचुएशन को, या कहते हैं ना कि अब किस मुंह से आपके सामने जाएं। आपके प्रोग्रेसिव आदमी से हर वो इंसान डरता है जिसने कभी, कहते हैं ना सोर्ड की एनर्जी, जिसने कभी आपका बुरा चाहा था। तो यहाँ तो एक नहीं बहुत सारे लोग हैं। लवर्स की एनर्जी, जिन लोगों की मैरिज डिले थी, जिन लोगों के रिश्तों में कड़वाहट थी, जो लोग एक दूसरे को समझ नहीं रहे थे, जिनकी आ, कुछ डिस्प्यूट चल रहा था, कुछ नेगेटिव चल रहा था, वो एनर्जी यहाँ पे अब मुझे कंप्लीट होती नज़र आ रही है। वो एनर्जी यहाँ पे अब क्या है, रिश्तों में जुड़ाव आना शुरू होगा। कुछ आपके लिए अगर आपकी लेट मैरिज हो रही है या मैरिज नहीं हो पा रही है, तो आपके लिए अब वो संयोग बनेगा, कोई शुभ सूचना, कोई इंसान आपकी लाइफ में ऐसा आएगा जो आपको आ, मेंटली समझेगा, मेंटली सपोर्ट करेगा, इमोशनली सपोर्ट करेगा, आगे ग्रो करेगा, या आपके शादी के भी योग बन रहे हैं। अगर सेपरेशन की एनर्जी में आप थे, बहुत टाइम से नो कांटेक्ट एनर्जी में हैं, एक दूसरे से मिल नहीं पा रहे थे, तो अब ये आने वाला टाइम इस एनर्जी को भी पॉजिटिव बनाएगा और आपकी लाइफ में लवर्स की एनर्जी आनी है। हारमनी, सिर्फ एक चीज़ करनी है, दिल और दिमाग को बैलेंस रखना है, शांत रह के चीज़ों को देखना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के चेहरे अब आने शुरू होंगे, है ना। ब्रेक थ्रू की एनर्जी आई है ना, कुछ ऐसा जीवन में हो सकता है कि पॉजिटिव तो चल रहा है, अच्छा तो शुरुआत हो गया, लेकिन अब जो लोग अभी तक नहीं बोल पा रहे थे, है ना, एक दूसरे से पीछा छुड़ाना, पहले तो ग्रुप में गॉसिप्स चल रही थी, ग्रुप में नेगेटिविटी चल रही थी, ग्रुप में आ, कुछ ऐसा चल रहा था जो आपको ख़राब करने के लिए किया जा रहा था। अब ये ग्रुप टूट चुका है। ब्रेक थ्रू आपके लिए भी है और उन लोगों के लिए भी है। उन लोगों को भी समझ में आ गया है कि किसी की बुराई करने से ही सिर्फ जीवन नहीं चलता। तो ये जो ब्रेक थ्रू की एनर्जी है, अब ये ग्रुप टूटेगा। आपको सिर्फ ये बैलेंस बना के रखना है कि किसी पर भी आंख बंद करके भरोसा नहीं करना है। और मेरा सजेशन तो ये है, कोई आपको आगे कुछ बताता भी है, कोई आपको बारे में कुछ बोलता भी है, कुछ नेगेटिव भी करता है, तो आपको उसको इम्पोर्टेंस नहीं देनी है। अपने आप पर फोकस करना है, अपने दिल और दिमाग पर बैलेंस बना के रखना है। अपनी लाइफ को खुश करने के लिए, अपनी लाइफ को सही करने के लिए जो बेस्ट पॉसिबल वेज हैं वो आपको देने हैं, वो आपको करना है और उसी से आपको आगे बढ़ना है, उसी से आपकी प्रोग्रेस होगी। इन नेगेटिविटी में फिर से बढ़ के पता चला आप फिर से वहीं पे डाउन आपका हो गया और वहीं पे आप पहुंच गए। तो अब हम बात करते हैं श्री कृष्ण क्या कहते हैं आपको मैसेज। देखिए, मैं चमत्कार मिरेकल तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा देख पा रही हूँ। आप अपनी फुल उसी पावर में आ जाएंगे जब आप पहले हुआ करते थे। आप जैसे पहले हुआ करते थे, आप मुझे उसी सिचुएशन में होते नज़र आ रहे हैं। हाईएस्ट प्रीस्ट maa durga, शिव शक्ति, डेविल ख़त्म हो रहा है आपकी लाइफ से। सारे नेगेटिव लोग मुझे जाते हुए नज़र आ रहे हैं। आपका जो आपने अपनी लाइफ को बहुत सुंदर तरीके से डिज़ाइन किया, आपने अपनी लाइफ को बहुत सुंदर तरीके से जीने की कल्पना की थी ना, जैसा आप रहना चाहते थे, जो आप अपनी लाइफ में करना चाहते थे, वो चीज़ आपको maa durga अब देगी। बस आपको पूरा भरोसा रखने की ज़रूरत है। और जितनी पेशेंस से आपने अब तक अपनी लाइफ को जिया है, जितनी पेशेंस से अपनी लाइफ अपनी लाइफ में आप आगे बढ़े हैं, चीज़ों को अवॉइड करते हुए, बहुत सारी फेलियर्स के बाद भी, बहुत सारी अलोननेस के बाद भी, अब भी आपको बस ये लास्ट स्टेप है आपके जीवन में, जो कहीं ना कहीं जैसे ही ये डेविल निकलेगा और आपके जीवन में खुशियाँ आनी शुरू हो जाएंगी, प्रोग्रेस आनी शुरू हो जाएगी, पॉजिटिविटी आनी शुरू हो जाएगी। तो डेविल की एनर्जी को maa durga को सौंप के, माँ काली को सौंप के, या जिस भी माता को आप मानते हैं उनको सौंप के अपने जीवन में हारमोनी लाइए, लवर्स की एनर्जी जलाइए, भूल जाइए नेगेटिव लोगों को, भूल जाइए उन लोगों को जो आपके जीवन में तनाव देते हैं। ये जो टाइम है ये सेलिब्रेशन का टाइम आने वाला है, ये जो टाइम है ये प्रोग्रेस का टाइम आने वाला है। ये वक्त जीवन में कहते हैं ना बहुत कम आता है। आज की रीडिंग जो है इस ये जो बता रही है आपके जीवन में एक के बाद एक, जैसे आ, कहते हैं ना कि ईश्वर आपके लिए ही खुशियाँ दे रहा है, बस आपको बटोरने की ज़रूरत है, आपको एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है। तो वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कमेंट। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और आपके जीवन में ऐसे ही गुड न्यूज़ मिलती रहे इसी ब्लेसिंग्स के साथ। God bless you.